You know फिल्मों के बारे में एक बात हमेशा कही जाती है कि किसी भी फिल्म के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है उसका ऑफिशियल ट्रेलर, क्योंकि वो ट्रेलर ही होता है जिसको देखने में हमको ये आइडिया लगता है कि वो फिल्म कैसी होने वाली है। लेकिन वही विकी और विद्या का वो वाला वीडियो इतिहास का सबसे बड़ा क्लिकबेट है, क्योंकि जितना बेहतरीन और आउटस्टैंडिंग इस फिल्म का ट्रेलर था, फिल्म उतनी ही घटिया और बकवास है। इनफैक्ट मैंने खुद भी जब फिल्म के ट्रेलर का रिव्यू किया था तो मैंने बात क्लियरली बोली थी कि ऐसा देखने में लग रहा है कि ये फिल्म एक फन और एंटरटेनिंग राइड होने वाली है। बट अब मैं अपने थिएटर के ढाई घंटे के एक्सपीरियंस को देख के ये कह सकता हूँ कि ये फिल्म इतना बड़ा टॉर्चरस एक्सपीरियंस है कि क्रिंज वर्ल्ड भी इस फिल्म के लिए छोटा पड़ जाएगा। फिल्म का बेसिक सिनॉप्सिस वही है जो कि हमको ट्रेलर में दिखाया गया था। विकी और विद्या की शादी होती है, उसके बाद वो हनीमून पे जाते हैं जहां वो अपनी फर्स्ट नाइट का वीडियो बनाते हैं। लेकिन फिर अचानक घर आके वो वीडियो वाली सीडी चोरी हो जाती है और उसके बाद पूरी फिल्म का जो प्लॉट है वो इसी के अराउंड रिवॉल्व करता है कि सीडी गई तो गई कहाँ। जहां मैं दिल से अगर ऑनेस्टली बोलूं तो इस फिल्म का जो कॉन्सेप्ट और आइडिया है वो वाकई में काफी इंटरेस्टिंग था और अगर इस कॉन्सेप्ट पे अच्छी राइटिंग की गई होती तो एक बहुत ही बेहतरीन फिल्म बन सकती थी। बट पूरी फिल्म देखने के बाद मैं आपको एक चीज तो गारंटी कर सकता हूं कि फिल्म की राइटिंग सिर्फ बुरी ही नहीं है, बल्कि फिल्म में कोई राइटिंग ही नहीं की गई है। क्योंकि जब ये फिल्म शुरू होती है तो पहले पंद्रह मिनट तो डेफिनेटली बहुत इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे विक्की और विद्या की शादी होती है, तुम जो मिले वो गाना होता है, और उसके बाद जब वो अपने हनीमून पे जाते हैं और सीडी बनाते हैं, वहां तक की फिल्म आपको इंटरेस्टिंग लगेगी, प्लस थोड़े बहुत जो जोक्स भी हैं वो भी लैंड करेंगे। और इसी वजह से मुझे ऐसा लग रहा था कि सीडी खोने के बाद का जो ड्रामा होगा वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल का होगा, जहां बहुत सारे गैग्स आएंगे, काफी सारे पंचलाइंस हिट करेंगी। बट अनफॉर्चुनेटली फिल्म में जैसे ही सीडी खोती है, पूरी फिल्म का जो ड्रामा है वो इस लेवल से इस लेवल पे आ जाता है। राइटिंग बिल्कुल ही ब्लैंड हो जाती है, आपको समझ ही में नहीं आता है कि पूरी फिल्म जा कहाँ रही है। इनफैक्ट जब आप इस पूरी फिल्म को टोटलिटी में देखेंगे तो आप एक बात रियलाइज करेंगे कि मेकर्स के पास कई सारे गैग्स थे जिसमें अच्छी पंचलाइंस थी, लेकिन क्योंकि उनके पास कोई भी स्टोरी नहीं थी तो उन्होंने वही किया जो कि एक शेफ करता है। आपने देखा होगा जब भी चिकन टिक्का बनता है तो कई सारे टिक्कों को एक स्टिक में फिट कर दिया जाता है। उसी तरीके से इस फिल्म के जो कई सारे गैग्स हैं उसको एक अननेसेसरी से स्टोरी में फिट कर दिया गया है और हमसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि हम उसको देख के एंटरटेन हो। बट फिल्म में जितने भी गैग्स हैं वो इतने ज्यादा इरिटेटिंग और क्रिंज वर्दी हैं कि फिल्म खत्म होते होते लिटरली आपका पेशेंस बिल्कुल जवाब दे देगा, आपको मन करेगा कि आप थिएटर छोड़ के भाग जाएं। इनफैक्ट इस फिल्म के जो डायरेक्टर हैं Raaj Shaandilyaa, उन्होंने comedy circus, dream girl one और ड्रीम गर्ल टू बनाई है और हम सब जानते हैं कि तीनों ही डिसेंट प्रोडक्ट्स हैं, सबने हमको एंटरटेन भी किया है। लेकिन भाई इस फिल्म में वो बहुत ही मिजरेबली फेल हुए हैं और उसका रीजन ये है कि उनको क्लियर ही नहीं था कि इस फिल्म का जॉनरा क्या होने वाला है। यानी जब ये फिल्म शुरू होती है तो ये एक रोम कॉम लगती है, उसके बाद जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है ये एक फुल ऑन कॉमिक राइड बन जाती है। उसके बाद जब फिल्म एक सीडी खोती है प्लस किसी का मर्डर भी हो जाता है, वहां पे ये फिल्म एक थ्रिलर और मर्डर मिस्ट्री वाली वाइब देती है। और लास्ट आते आते इन लोगों ने ऐसी अकल लगाई है कि इन्होंने लिटरली स्त्री का कैमियो करवा दिया है, जहां पे ये फिल्म एक हॉरर कॉमेडी लगने लगती है। तो बेसिकली हमको फिल्म के नाम पे लिटरली एक खिचड़ी बना के दे दी गई है। और सच बताऊं तो इसमें एक्टर्स की कोई भी गलती नहीं है, फिल्म में जितने भी एक्टर्स हैं सभी ने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है। लेकिन फिल्म की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है फिल्म की राइटिंग और फिल्म के स्क्रीन प्ले की।
मिसाल के तौर पे मैं काफ़ी इंटरेस्टेड था ये देखने के लिए कि फिल्म में Vijay Raaz का काम कैसा होता है और उनकी और Mallika Sherawat की केमिस्ट्री कैसी होगी। और सच बताऊं तो वो केमिस्ट्री स्टार्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग नोट पे होती है, लेकिन उसके बाद वो कहीं भी जाती नहीं है, सिर्फ बीटिंग अराउंड द बुश वाली फीलिंग आपको आएगी। और क्योंकि ये कॉमेडी फिल्म है तो मेरी ऐसी एक्सपेक्टेशन थी कि एटलीस्ट 80 टू 90% जोक्स तो लैंड करेंगे ही, लेकिन अब फिल्म देखने के बाद मैं कह सकता हूँ कि मुश्किल से सिर्फ 10-12% जोक लैंड करते हैं। इनफैक्ट जो इस फिल्म का सबसे वीकेस्ट पॉइंट है वो है इस फिल्म का सेकंड हाफ, क्योंकि इंटरवल तक तो फिल्म तब भी ठीक ठाक जाती है, लेकिन इंटरवल के बाद ये फिल्म इतनी ज्यादा बिजार हो जाती है कि लिटरली आपको ऐसी फीलिंग आएगी कि पूरी फिल्म में कुछ भी चल रहा है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम जो कि Raaj Shaandilyaa की सारी फिल्मों के साथ आती है, चाहे वो ड्रीम गर्ल 1, ड्रीम गर्ल 2 रही हो या फिर ये फिल्म रही हो, वो ये है कि उनकी पूरी फिल्म एक कॉमिक राइड बनाने की कोशिश होती है और लास्ट में एक सोशल मैसेज दिया जाता है। और ये मुझे पर्सनली लगता है कि उनकी तीनों फिल्मों की सबसे वर्स्ट चीज है। ड्रीम गर्ल 1 और ड्रीम गर्ल 2 में भी जो मैसेज दिया गया था वो बहुत ही ज्यादा क्रिंज फील हुआ था, क्योंकि ना ही उनका पूरी फिल्म से कोई भी रेलेवेंस था और ऐसा लगा था कि एक कॉमिक राइड के बाद अननेसेसरी ऑडियंस को ज्ञान देने की कोशिश की जा रही है। और एग्जैक्टली वही इस फिल्म में भी होता है। यानी फिल्म के लास्ट में Rajkumar Rao की एक बहुत ही लंबी सी स्पीच है और उस सोशल मैसेज का इस पूरी फिल्म से कोई भी लेना देना ही नहीं है। यानी एक जबरदस्ती सा प्लॉट डाल के बस लोगों को फ्री में ज्ञान दिया जा रहा है और वो आपको बहुत बहुत ज्यादा इरिटेटिंग लगेगा। तो विकी और विद्या के वो वाले वीडियो का मेरा फाइनल वर्डिक्ट यही है कि ये बहुत ही पैथेटिक और क्रिंज फिल्म है। मैं तो डेफिनेटली आपको इस फिल्म को रिकमेंड नहीं करने वाला हूं। सिर्फ और सिर्फ अगर आपको अपने पैसे में आग लगानी हो तभी आप इस फिल्म को देख सकते हैं, या फिर अगर आपको किसी से बदला लेना हो तो उस बंदे को ये फिल्म दिखा सकते हैं। बाकी इससे हटके मैंने कुछ कमाल के मूवी रिकमेंडेशन दिए हैं, तो उन वीडियोस को जरूर चेकआउट करना।